Hello friends, welcome to tech exam YouTube channel. Friends, आज की वीडियो में limit Fit Tolerance को लेके बहुत सारे स्टूडेंट के मन में ख्याल रहता है, सवाल रहता है और ये चैप्टर बहुत सारे लोगों को बहुत ही हार्ड लगता है और इससे क्वेश्चन सभी एग्जाम में डेफिनेटली आते हैं, लेकिन कुछ क्वेश्चंस आते हैं और आप उन क्वेश्चंस में कंफ्यूज हो जाते हो। बहुत सिंपल है, आप वीडियो को पूरा देखना। पहले मैं आपके लिए थ्योरेटिकल समझाऊंगा, उसके बाद आपको क्वेश्चंस कराऊंगा। आप क्वेश्चंस को देखते ही तुरंत आप आंसर बता दो, कोई फिट पूछे, टॉलरेंस पूछे, अदरवाइज कुछ भी, चाहे आपका डेविएशन हो, चाहे फंडामेंटल डेविएशन हो, टॉलरेंस, कुछ भी आपसे अगर क्वेश्चन पूछता है आप तुरंत देखते ही बता दोगे। इससे पहले आपको जो ये वीडियो पूरा देखना पड़ेगा, इसमें पूरी की पूरी आपके लिए थ्योरी बताने वाला हूँ, बहुत अच्छे समझाने वाला हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर लेना, ताकि आने वाले प्रत्येक वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ से ये पूरा का पूरा निमी का बुक का, अगर आपके पास निमी का बुक है तो आपने भी इस वाले पेज को देखा होगा, limit Fit Tolerance में दिया है। सबसे पहले समझते हैं कि साइज क्या होता है। देखिए आपने बहुत सारे साइज पढ़े होंगे कि मूल साइज हो गया, एक्चुअल साइज हो गया, साइज हो गया, आखिर साइज क्या होते हैं। और शायद बहुत लोगों के मान, मन में डाउट रहता है कि बेसिक साइज, एक्चुअल साइज क्या होता है, डेविएशन क्या होता है, सब कुछ बताऊंगा, ध्यान से समझिएगा। साइज यहाँ पर देखिए, साइज तो लंबाई की माप में किसी निश्चित इकाई में व्यक्त किए जाने वाली यह एक संख्या है। कोई भी एक संख्या, जैसे कि लंबाई की इकाई, जैसे कि ये हमारा कोई ऑब्जेक्ट है, इसकी लंबाई है 20 मीटर, तो इसका हम साइज कह देंगे 20 मीटर या 20 एम एम, ये हो गया साइज। ठीक है, नेक्स्ट हम यहाँ पर नीचे चलते हैं तो नीचे हमको देखने को मिलता है, ऊपर यहाँ से देखिए, ये देखिए, ये हमारा बेसिक साइज। बेसिक साइज को हिंदी में कहते हैं मूल साइज। यह वह साइज है जिस पर विमाओं के विचलन दिए जाते हैं, विचलन है जिस पर डेविएशन दिए जाते हैं। आपसे क्वेश्चंस कई बार ये भी बनता है कि डेविएशन किस साइज पर दिया जाता है, तो डेविएशन जो होता है वो बेसिक साइज पर दिया जाता है, ना कि एक्चुअल साइज, ना कि वास्तविक साइज पर। देखिए डेविएशन बेसिक साइज पर ही क्यों दिया जाता है, ये आपको रीजन पता होगा तो आप कभी नहीं भूलोगे। ध्यान से समझिएगा डेविएशन होता क्या है। जैसे कि किसी भी ऑब्जेक्ट की, किसी भी हमारे जॉब की डायमेंशन है 25 एम एम और उसमें टॉलरेंस दी है प्लस माइनस की zero point zero two M M. ठीक है, अब डेविएशन आपका क्या होता है, तो इसका अगर आप निकालें हाई limit, आप इसका निकालेंगे हाई limit और लो limit कितनी हो जाएगी आपकी यहाँ पर। और डेविएशन क्या होता है, ये हमारा देखिए जो जीरो पॉइंट जीरो टू जो प्लस में, ये हमारा एक डेविएशन हो गया।
ठीक है, मैक्सिमम डेविएशन ये हो गया हमारा मैक्सिमम डेविएशन। और जो मिनिमम डेविएशन हो, ठीक है, मैक्सिमम डेविएशन आपका हो जाएगा यहाँ पर पच्चीस पॉइंट जीरो टू और आपका मिनिमम डेविएशन हो जाएगा यहाँ पर चौबीस पॉइंट यहाँ पर आएगा नाइन एट, ठीक है। ये आपका हो गया मिनिमम डेविएशन, ये आपका हो गया मैक्सिमम डेविएशन, ठीक है। अब बेसिक साइज पर आपने जब यहाँ पर डेविएशन लिया, विचलन दिया है, तो आप बेसिक साइज पर इसलिए दे सकते हो। एक्चुअल साइज क्या होता है, जैसे कि जॉब बनने के बाद जो वास्तविक साइज आता है, जैसे कि आपने की जॉब की जो डायमेंशन थी पच्चीस थी, उस पर टॉलरेंस दी थी प्लस माइनस जीरो पॉइंट जीरो टू, आप प्लस बना सकते हो या माइनस बना सकते हो। आपका जॉब बना यहाँ पर चौबीस पॉइंट, आपका जॉब बन गया चौबीस पॉइंट नाइन एट का। तो ये आपकी जो चौबीस पॉइंट नाइन एट जो आया है वो आपका एक्चुअल साइज आ गया, वास्तविक साइज आ गया। वास्तविक साइज पर आप डेविएशन नहीं दे पाओगे क्योंकि ये इतना साइज तो हमको चाहिए ही, इस पर हम क्या डेविएशन देंगे, इसलिए हमेशा बेसिक साइज पर ही डेविएशन दिया जाता है। ये बात आपको ध्यान रखना है। आई होप कि आप इस बात को कभी नहीं भूलोगे, ठीक। अब यहाँ पर देखिए एक्चुअल साइज में यही बताया गया, यह घटक का वो साइज है जो उसके उत्पादन के पश्चात वास्तविक माप से मिलता है, ठीक है। जैसे कि हमने जॉब बनाया, जॉब बनाने के बाद जितना हमको साइज चाहिए था उस उतना ही एक्चुअल साइज हमको मिल गया, उसे हम एक्चुअल साइज कहते हैं। यदि अवयवों को स्वीकृत करना हो तो इसे दो साइजों की सीमाएं limit के बीच में रख, रखना होता है। अभी मैंने बताया कि limit के बीच में होता है, जैसे कि आपको कह दिया कि पच्चीस प्लस माइनस, या तो आप पच्चीस पॉइंट जीरो टू एम एम का दोगे साइज या आप दोगे चौबीस पॉइंट नाइन एट का, इसके बीच में ही आपको साइज को देना रहेगा। तो इसको limit में ही रखा जाता है, ना इससे आप कम कर सकते हो ना ज़्यादा कर सकते हो, ठीक है। अब इसमें limit ऑफ साइज क्या है, साइज की सीमा है। देखिए ध्यान समझिएगा, वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी बट आप इस एक वीडियो को देखकर इस तरीके से इस टॉपिक को क्लियर कर लोगे कि आप कभी नहीं भूलने वाले हो। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखते रहिए। दो चरम एक्सट्रीम मान साइजें होती हैं जिसके बीच ही ऑपरेटर घटकों को बनाता है। ये क्रमशः अधिकतम एवं न्यूनतम सीमा होती है जो मैंने आपके लिए अभी बताया है, ठीक है। सीमा हो गई आपकी। अब होता है मैक्सिमम limit ऑफ साइज, ये दो सीमाओं का सबसे बड़ा वाला साइज होता है और मिनिमम ये सबसे छोटा वाला साइज होता है, ठीक है। अब आ जाते हैं अपन हॉल पे। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर फिगर के माध्यम से बताया गया है कि क्या मैक्सिमम होता है क्या मिनिमम होता है। यहाँ पर देखिए ये है अपर डेविएशन आपको देखने को मिल रहा है। अपर डेविएशन आपका ये हॉल है, ये पूरा का पूरा हॉल है, यहाँ से यहाँ तक ये हॉल है। ये ऊपरी लाइन और यहाँ पर जीरो लाइन के बीच में जो अंदर है, अंतर है, उसे हम कहते हैं अपर डेविएशन। और जो निचली यानी कि लोअर, यहाँ पर निचली लाइन लो limit साइज और यहाँ पर जीरो लाइन के बीच जो अंतर है उसे कहते हैं लोअर डेविएशन। यहाँ पर टॉलरेंस तो आप जानते हो, लो limit और हाई limit के बीच के अंतर को हम टॉलरेंस कहते हैं, तो यहाँ पर ये टॉलरेंस दिया गया है, ठीक है। ये बेसिक साइज है और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा एक्चुअल साइज बनता है। देखिए ये है जीरो लाइन, जीरो लाइन का बहुत बड़ा महत्व है। आप जीरो लाइन आपको ध्यान समझना, अभी मैं आपके लिए आगे समझाऊंगा। अब आपसे अगर फंडामेंटल डेविएशन पूछता है कि फंडामेंटल डेविएशन, बहुत बार आपने नाम सुना होगा फंडामेंटल डेविएशन क्या, तो वास्तविक विचलन, वास्तविक विचलन क्या होता है? वास्तविक विचलन ये होता है, ये हमारे जीरो लाइन है, ये हमारे जीरो लाइन हो गई, ये हमारा हॉल साइज है, हॉल है तो हॉल का साइज है, तो जीरो लाइन से ऊपर है, जीरो लाइन से कितना ऊपर या नीचे है वो होता है फंडामेंटल डेविएशन। जैसे कि यहाँ पर जीरो लाइन से, ये हमारी जीरो लाइन, जीरो लाइन से यहाँ पर zero point five M M यहाँ पर ऊपर है, तो ये हमारा जीरो पॉइंट फाइव एम क्या हो जाएगा, फंडामेंटल डेविएशन। क्या हो जाएगा, फंडामेंटल डेविएशन। ठीक है, आई होप कि आपको यहाँ पर फंडामेंटल डेविएशन क्लियर हो गया होगा। अब देखिए यहाँ पर हॉल में दिया गया, जैसे कि बी I S प्रणाली limit एवं फिट के किसी घटक के आंतरिक लक्षणों के बेलनाकार ना हो को छिद्र का नाम दिया जाता है। देखिए क्या होता है कि कोई भी हॉल हो, चाहे आपका वो राउंड हो, हेक्सागोनल हो, स्क्वायर हो, लेकिन हॉल होना चाहिए, मतलब खोखला होना चाहिए, बेलनाकार हो या ना हो उसे हम हॉल ही कहेंगे। खोखला अगर रहेगा आपका, चाहे वो हेक्सागोनल हो, स्क्वायर हो, कोई भी हो, उसे हॉल ही कहते हैं। ये आपको याद रखना चाहिए, शायद आपको याद होगा अभी ये। देखिए यहाँ पे समझिएगा, ये अभी आपका आकार है, कोई जॉब है उसका आकार जो मैंने अभी आपको समझाया है, ध्यान समझिए समझिएगा। ये यहाँ पर आकार दिया गया है, देखिए यहाँ पर 20 किसी ऑब्जेक्ट का साइज है और यहाँ पर प्लस में दिया गया है जीरो पॉइंट जीरो एट और माइनस दिया गया है zero point zero five M M. तो यहाँ पर टॉलरेंस कित-, कितनी हो जाएगी, आठ पाँच तेरह, तो यानी कि पॉइंट वन थ्री आपकी क्या होगी, टॉलरेंस हो गई यहाँ पर। इसका जी देखिए यहाँ पर क्लियर किया गया, अपर डेविएशन आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पर मैंने बताया था जीरो पॉइंट जीरो एट और लोअर डेविएशन आपका हो गया zero point zero zero five M M. यहाँ पर अगर अधिकतम साइज पूछे कि high limit size, high, high limit सीमा साइज अगर आपसे पूछे तो यहाँ पर बीस पॉइंट जीरो जीरो आठ और न्यूनतम आकार यहाँ पर लोअर limit साइज आपका हो जाएगा उन्नीस पॉइंट नाइन नाइन फाइव, जो अभी मैंने बताया था। यहाँ पर अपर डेविएशन जीरो पॉइंट जीरो आठ हो जाएगा, लोअर डेविएशन zero point zero zero five तक हो जाएगा। ठीक है, इस प्रकार से आपको यहाँ से डेविएशन समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट हम देखते हैं शाफ्ट पे। शाफ्ट यहाँ से देखोगे आप तो शाफ्ट में क्या है, वीडियो को पूरा देखें आप। फिट जो होती है ना, अभी मैंने क्वेश्चंस डाला था, तो फिट जो होती है आप देखते ही तुरंत आंसर बता दोगे कि फिट को कैसे पहचानते हैं। कोई भी फिट हो, अदरवाइज कोई भी आपने कुछ फिट को रट रखा होगा, जैसे कि S seven G six, S seven M M six, एक कुछ फिट को आपने रट रखा होगा, लेकिन आपको रटने की ज़रूरत नहीं है। कोई भी फिट आ जाए आपकी, आप बहुत ही आसानी से बता सकते हो, बहुत आसानी। मैं आपके लिए बहुत सिंपल तरीके से बताने वाला हूँ, बस वीडियो पूरा देखिएगा। यहाँ पर देखिए साफ दिया गया तो भाई बी I S की प्रणाली में limit एवं फिट के लिए किसी घटक के बाहरी लक्षणों चाहे वह बेलनाकार ना हो, शाफ्ट का नाम दिया जाता है। अब डेविएशन क्या होता है, डेविएशन मैंने समझा दिया, फिर भी यहाँ पर जो डेफिनेशन दी उसे उसे देख लेते हैं क्या लिखा गया है। यह किसी साइज और उसकी संगत मूल साइज के बीच बीज गणितीय अंतर होता है, जो मैंने अभी आपके बताया था, उसकी संगत मूल साइज, मूल साइज यानी बेसिक साइज, बेसिक साइज 25 है, अब प्लस में दिया है जैसे कि जीरो पॉइंट जीरो आठ, तो ये अपना इसके और इसके बीच जो बीज गणितीय अंतर आ रहा है उससे हम डेविएशन कहते हैं। ठीक है, यहाँ पर देखिए, यह धनात्मक ऋणात्मक या शून्य हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। अपर डेविएशन क्या होता है, यह साइज की अधिकतम सीमा और उसकी संगत मूल साइज। देखिए यह संगत मूल साइज हमारा 25 है और साइज की अधिकतम सीमा कितनी है, 0.008। तो इसके बीच का हमारा डेविएशन, इसके बीच का जो बीज गणितीय अंतर होगा, जैसे कि यहाँ पर 0.08 एम एम अधिक है तो वो हमारा हो जाएगा अपर डेविएशन, और यही अगर माइनस में होता है 0.05 तो ये हमारा हो जाता है लोअर डेविएशन। ठीक है, यहाँ पर यही सब दर्शाया गया कि मूल साइज के बीच के बीजगणितीय अंतर को लोअर डेविएशन कहते हैं, अपर डेविएशन कहते हैं। अपर डेविएशन एवं बाह्य विचलन, ऊपरी विचलन बाह्य विचलन है जो साइज की अधिकतम सीमा बताता है, निचला विचलन बाह्य विचलन है जो साइज की न्यूनतम सीमा बताता है। ठीक है, एक्चुअल डेविएशन क्या होता है, फंडामेंटल डेविएशन आपको पता चल गया, अपर डेविएशन पता चल गया, लोअर डेविएशन पता चल गया। अब आपको देखना है एक्चुअल डेविएशन क्या होता है। यह वास्तविक आकार जो आपका एक्चुअल साइज जो आपने जॉब बनाया है उसका जो साइज आया एक्चुअल साइज और उसके अनुरूप मूलभूत आकार कॉरस्पॉन्डिंग बेसिक साइज के मध्य बीजगणितीय अंतर होता है। जैसे कि देखिए आपका मूलभूत साइज था, बेसिक साइज था 25 और आपका जॉब कितना बन गया 24.98, ये आपका जॉब रेडी हो गया। तो इसके और इसके बीच जो अंतर है वो आपका क्या हो जाएगा, एक्चुअल डेविएशन। तो एक्चुअल डेविएशन आपका कितना निकल के आएगा, 0.02 एम एम निकल के आएगा कि नहीं। तो इस प्रकार आपको अगर निकालने को देता तो आप निकाल सकते हो। अगर आपसे इसकी डेफिनेशन पूछी जाए तो वो भी आप बता सकते हो किसके किसके बीच का अंतर को फंडामेंटल डेविएशन कहते हैं, किसके किसके बीच के अंतर को एक्चुअल डेविएशन कहते हैं, क्या अपर डेविएशन होता है क्या लोअर डेविएशन होता है। ये आपसे कई बार डेफिनेशन ही पूछ ली जाती है, डेफिनेशन लिख देते हैं और वहाँ पर चार ऑप्शन देके आपसे पूछ लिया जाता है। तो इस प्रकार आपको यहाँ पर डेविएशन बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। आई होप कि आपको अच्छी समझ में आ गया होगा और आप मेरे जो मैं बोल रहा हूँ बता रहा हूँ वो आपको नोट करते चले तो अच्छा रहेगा। ये पीडीएफ मैं आपके लिए बात प्रोवाइड करा ही दूंगा टेलीग्राम ग्रुप में, लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, आप जाकर डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, मध्य बीजगणितीय अंतर को कहते हैं। देखिए यहाँ पर टॉलरेंस से ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं। तो टॉलरेंस तो बेसिक आपके लिए पता होगा, फिर मैं आपके लिए बता देता हूँ। यहाँ पर टॉलरेंस क्या होता है, मैंने अभी आपके लिए बताया कि यहाँ पर यह साइज की अधिकतम सीमा एवं न्यूनतम सीमा का अंतर है, सदैव धनात्मक होता है। एक बात आपको याद रखना है कि टॉलरेंस आपकी सदैव ऑलवेज पॉजिटिव होगी तथा बिना किसी प्रतीक की संख्या द्वारा व्यक्त की जाती है। कोई ना तो इसका सिंबल होता है, कोई सिंबल इसका नहीं होता है, जैसे कि डायरेक्ट सिंबल होता है, किसी का सिंबल होता है, इसका, इसका कोई सिंबल नहीं होता है, ये डायरेक्ट संख्या द्वारा व्यक्त की जाती है। ठीक है, ये दो बातें आपको ध्यान रखना है कि टॉलरेंस हमेशा पॉजिटिव आएगी, आप कभी निगेटिव नहीं आ सकते और हमेशा संख्या के द्वारा व्यक्त की जाती है।
मैं हमेशा वीडियो में अपने में लेक्चर में कहता हूँ कि देखिए एग्जामिनर छोटी से छोटी बात को पूछ सकते हैं, इसलिए आपको छोटी से छोटी बात पता होनी चाहिए। अब जीरो लाइन, जो भी मैंने आपके लिए बताया था कि जीरो लाइन होती है, और जीरो लाइन का बहुत बड़ा महत्व होता है limit Fit Tolerance में। यहाँ पर जीरो लाइन आप समझिएगा, जीरो लाइन क्या होती है, तो उपरोक्त शब्दावली को ग्राफ में प्रदर्शित करने में शून्य रेखा मूल साइज बेसिक साइज को वर्णित करती है। इस रेखा को शून्य विचलन की रेखा भी कहते हैं, ठीक है, शून्य डेविएशन भी की रेखा भी इसे कहते हैं। जब भी हम कोई भी यहाँ पर साइज को वर्णित करते हैं, मूल साइज को वर्णित करते हैं, तो वहाँ पर हमको जीरो लाइन डालना, जीरो लाइन होना बहुत ही ज़रूरी होती है। बिना जीरो लाइन का मूल साइज को डिफाइन नहीं कर सकते। स्पष्ट लिखा गया है, उपरोक्त शब्दावली को ग्राफ में प्रदर्शित करने में शून्य रेखा मूल साइज बेसिक साइज को वर्णित करती है। किसको करती है? जीरो लाइन किसको वर्णित करती है, किसको डिफाइन करती है? तो मूल साइज को, मूल साइज को, बेसिक साइज को वर्णित करती है। <clears throat> यहाँ पर देखिए फंडामेंटल डेविएशन, अभी मैंने आपके लिए बताया था कि फंडामेंटल डेविएशन क्या होता है, उसकी डेफिनेशन भी देख लीजिए। बीआईएस प्रणाली में 25 फंडामेंटल डेविएशन आपके लिए पता होगा, 25 फंडामेंटल डेविएशन है। और फंडामेंटल डेविएशन के आ, अंदर ही, यानी इसी के हिसाब से, इसी के अकॉर्डिंग आपकी फिट डिफाइन होती है कि कौन सी फिट है। फंडामेंटल 25 बीआईएस के अनुसार 25 फंडामेंटल डेविएशन है, जिन्हें अक्षरों से प्रदर्शित किया जाता है। बड़ा अक्षर क्षेत्र के लिए, छोटा अक्षर शाफ्ट के लिए आपके लिए पता होगा। हॉल के लिए ए बी सी डी से जेड तक होता है, जिसमें आपके यहाँ पर ये पांच वर्ड हैं जो नहीं होते हैं। क्या क्या नहीं होता है? एक आई हो, आई नहीं होता है आपका, एल और ओ, क्यू भी नहीं होता है और डब्लू। ये आपकी जो यहाँ पर पांच वर्ड जो बन रहे हैं, पांच वर्ड को हम फंडामेंटल डेविएशन में नहीं लेते हैं, बाकी हम पूरे वर्ड लेते हैं। आप, आप बोलोगे कि भैया यहाँ पर पूरे ए बी सी डी में 26 वर्ड होते हैं, उसमें से पाँच अगर नहीं लेंगे तो 21 ही फंडामेंटल डेविएशन होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि यहाँ पर 25 फंडामेंटल डेविएशन जो हैं उसमें चार वर्ड जो नहीं लिए हैं वो चार वर्ड हाँ यहाँ पर अलग से ले यहाँ पर लिए गए हैं। देखिए कौन कौन से चार वर्ड यहाँ पर लिए गए हैं, देखिए मैं आपके लिए बता देता हूँ। जो एच के बाद आपका आई आना चाहिए, यहाँ पर जे एस ले लिया, आई की जगह आपका जे एस हो गया, उसके बाद जे के एम एन, ठीक है, यहाँ पर एक्स वाई जेड हो गया। जेड के बाद यहाँ पर तीन वर्ड और आपको देखने को मिलेंगे, Z A Z B Z C, ये तीन वर्ड आपके और ले लिए गए हैं। तो आपके पूरे 25 फंडामेंटल डेविएशन होते हैं बी आई एस के अकॉर्डिंग। और टॉलरेंस ग्रेड कितने होते हैं आपके लिए पता होगा, 18 टॉलरेंस ग्रेड होते हैं, जो कि मैं आपके लिए आगे बताऊंगा कि टॉलरेंस ग्रेड क्या होता है, उनका क्या महत्व होता है, ठीक है। शून्य रेखा के सापेक्ष सहिष्णुता यानी टॉलरेंस जोन तथा चित्र, चित्र में प्रदर्शित है। ये 6 और 7 की जो चित्र आपको देखने को मिल रहे हैं ये आपके प्रदर्शित है। इसी के आधार पर मैं आ-, आज आपके लिए फिट बताने वाला हूँ। आप कभी फिट को नहीं भूलोगे। ये आपका 6 और 7 का ये आपका यहाँ पर चित्र फिगर है।
ठीक है, यहाँ पर आप देखोगे नीचे विभिन्न वर्गों की फिट प्राप्त करने के लिए मूलभूत फंडामेंटल डेविएशन ही होते हैं। फंडामेंटल डेविएशन के अकॉर्डिंग ही आप फिट को डिफाइन कर पाओगे। देखिए यहाँ पर बहुत ज़रूरी, बहुत अच्छे से आपको देखने की ज़रूरत है। यहाँ से मैं थोड़ा जूम कर दूंगा ताकि आपको थोड़ा सा दिख जाए। यहाँ से देखिएगा, आपके यहाँ पर फंडामेंटल डेविएशन दिए गए हैं। ठीक है, ये जो आपके यहाँ, यहाँ से यहाँ तक जो दिए गए हैं फंडामेंटल डेविएशन दिए गए हैं, जो ए से जेड सी तक हैं वो आपके दिए गए हैं। और आपको यहाँ पर बताया गया interference fit, transition fit, clearance fit और ये हॉल टॉलरेंस जोन है। लेकिन आपको यहाँ पर फंडामेंटल डेविएशन नहीं दिख रहे हैं, क्या है, तो यहाँ पर मैं आपके लिए दिखाता हूँ। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए, ध्यान से समझिएगा, बहुत मोस्ट इम्पोर्टेंट बात है। इस बात को अगर आपने समझ लिया तो आप कभी कोई भी फिट बता सकते हो बहुत आसानी से। ये हमारा हॉल है, क्या है देखिए थोड़ा सा यहाँ पर, हाँ हमारा क्या है, ये हॉल है। ठीक है, हॉल बेसिक सिस्टम मान लीजिए, ये हमारे हॉल की डेविएशन, किसके हॉल के फंडामेंटल डेविएशन 25। ये हमारे जीरो लाइन है, क्या हो गई, ये हमारे हो गई जीरो लाइन। अब जीरो लाइन से जितना जितना हमारा ऊपर यहाँ पर हॉल बढ़ेगा तो उतना क्या होगा, हॉल का साइज बड़ा होगा। हॉल का साइज क्या होगा, जैसे कि ए हमारा यहाँ पर है, तो अगर ए हमारा ए साइज का हॉल है तो हमारा हॉल बड़ा है, क्या है, बड़ा है। और जैसे ही यहाँ पर आपके लिए ट्रांजिशन फिट पता होगा कि आपकी क्लियरेंस फिट भी हो सकती है, इंटरफेरेंस फिट भी हो सकती है, दोनों हो सकती है आपकी, और वो बहुत मिनिमम हो सकती है। तो इंटरफेरेंस आपकी ट्रांजिशन फिट कब होगी, देखिए यहाँ से ए, ए से लेके आप एच तक देखोगे तो ए से लेके अगर आप एच तक देखोगे ध्यान से तो आपके लिए पूरे के पूरे जो फंडामेंटल जो यहाँ पर आठ फंडामेंटल हैं पूरे आपको हॉल से ऊपर दिख रहे हैं, हॉल से आपके लिए ऊपर दिख रहे हैं, हॉल से ऊपर दिख रहा है, यानी कि हॉल हमारा बड़ा है। जब हॉल हमारा बड़ा होगा, शाफ्ट हमारी छोटी होगी, तो वहाँ पर कौन सी फिट होगी, हमारी क्लियरेंस फिट होगी। कौन सी होगी, क्लियरेंस फिट होगी। और यहाँ पर आप जब जे एस से देखोगे, जे एच जे के एम, ठीक है, एम तक देखना आप, एक दो तीन चार, आप जे एस देखिए यहाँ पर जे एस जे के और एम एम, ठीक है। आप यहाँ पर ये चार वर्ड देख रहे हो, जो चार फंडामेंटल डेविएशन देख पा रहे हो, यहाँ पर चार फंडामेंटल डेविएशन ये हमारे ट्रांजिशन फिट के अंतर्गत आते हैं। कुछ स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे कि एन भी हमारे ट्रांजिशन फिट के अंतर्गत आता है, तो गाइज एन हमारा ट्रांजिशन फिट के अंतर्गत नहीं आता है, इंटरफेरेंस फिट के अंतर्गत आता है। ठीक है, जे एस जे के एम, बस चार हमारे ये फंडामेंटल डेविएशन है जो हमेशा ट्रांजिशन फिट के अंतर्गत आते हैं, चाहे आपका हॉल का हो चाहे शाफ्ट का हो। ये क्यों आते हैं यहाँ पर देखिए, ये हमारी जीरो लाइन है, ये हमारी जीरो लाइन है। थोड़ा सा मैं और इसके लिए पेन को अपना छोटा कर लेता हूँ।
हाँ अब देखिएगा, अब यहाँ पर देखो, हम्म देखेंगे यहाँ, यहाँ पर हमारे ये जीरो लाइन है, यहाँ पर जीरो लाइन जो है तो जीरो लाइन के, जीरो लाइन के थोड़ा, बिल्कुल थोड़ा सा ऊपर यानी झुका हुआ है। देखिए जेएस जो हमारा है वो ऊपर भी जा रहा है और नीचे भी जा रहा है, जे हमारे जीरो लाइन से नीचे भी जा रहा है ऊपर भी, यानी जेएस वाला जो हॉल है वो हमारा उसका जीरो लाइन से साइज बड़ा भी हो सकता है कम भी हो सकता है, यानी पॉजिटिव भी हो सकता है नेगेटिव भी हो सकता है, इसलिए हमारे कौन सी फिट आएगी, ट्रांजिशन फिट आएगी। और जे हमारा जो होता है वो हमारा निगेटिव पॉजिटिव दोनों होता है, यानी कि वहाँ पर क्या होगा, जो हमारा हॉल का जे साइज होगा और शाफ्ट का जे साइज होगा वो एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप करेंगे, ओवरलैप करेंगे तो हमारा कौन सा फिट होगा, ट्रांजिशन फिट होगा। इसी प्रकार आप के में देख पा रहे हो, के में अगर आप, आप देख पा रहे हो तो यहाँ से ध्यान से देखेंगे, अगर आप के में देख पा रहे हो तो के यहाँ पर देखिए थोड़ा सा जो थोड़ा सा ऊपर निकल रहा है हमारे जीरो लाइन से और बाकी जीरो लाइन के नीचे है, तो यानी कि क्लियरेंस और यहाँ पर इंटरफेरेंस दोनों हो रहा है, दोनों जब होता है तो हमारा ट्रांजिशन फिट होता है। और यहाँ पर एम आप देखोगे तो एम बहुत थोड़ा सा नीचे है, देखिए यहाँ पर एम को और यहाँ पर जे एस को, यहाँ पर, यहाँ पर एम को भी यहाँ पर क्या ले लिया जाता है हमारा ट्रांजिशन। यहाँ पर अब मैं आपके लिए और जैसे ही आप जीरो लाइन, ये हमारे जीरो लाइन के अब नीचे जाते हो, जैसे कि आपका एन हो गया, पी हो गया, आर हो गया, यहाँ पर जेड ए तक आप जाते हो, तो एन को आप देख पा रहे हो, जो लोग बोल रहे थे भैया कि एन हमारा ट्रांजिशन फिट के अंदर है, तो हमारे जीरो लाइन से एन देखिए कितनी दूरी पर है, बिल्कुल हॉल यानी कि जीरो लाइन से हॉल नीचे है, हॉल छोटा है, तो जब हॉल छोटा होता है शाफ्ट बड़ी होती है तो हमारा इंटरफेरेंस फिट होता है। एन से लेके जितने भी आपके वर्ड आएंगे आपकी वहाँ पर इंटरफेरेंस फिट होगी। और यहाँ पर ए से लेके एच तक जितने भी वर्ड, कोई भी वर्ड आएगा A B C D E F G, वहाँ पर हमारी क्लियरेंस फिट होगी। और ये चार वर्ड आपको याद रखना है, जे एस, यहाँ पर जे एस, जे और के एम एन, ये चार वर्ड आपके लिए याद रखना है। चार वर्ड आपके एन छोड़, एन यहाँ पर छोड़ी, एन छोड़ी, एम, चार वर्ड आपके बस ट्रांजिशन फिट होगी। अगर ये चार वर्ड आपके लिए कहीं देखने को मिलते तो वहाँ पर आपकी ट्रांजिशन फिट होगी। अब यहाँ पर देखिए, ये तो आपने समझ लिया हॉल का, हॉल आपका यहाँ से ए से लेके एच तक बड़ा होगा और J S J S J S J K M यहाँ पर होगा आपका छोटा या बड़ा हो सकता है। और एन के बाद पूरा का पूरा आपका जेड सी तक क्या होगा, छोटा होगा। अब हम शाफ्ट में समझते हैं कि शाफ्ट हमारी छोटी बड़ी किस प्रकार होती है। देखिए यहाँ पर आप समझेंगे, यहाँ पर समझेंगे तो यहाँ पर ए से लेके एच तक आप देखोगे तो ए से लेके जब आप एच तक देखोगे तो यहाँ पर ये हमारी जीरो लाइन है और ए से लेके एच तक हमारी शाफ्ट छोटी है, यानी जीरो लाइन से हमारा ये फंडामेंटल डेविएशन नीचे है। तो जब भी जीरो लाइन से फंडामेंटल डेविएशन नीचे होते हैं तो वहाँ पर हमारी शाफ्ट छोटी है। अब यहाँ पर जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर हमारा हॉल का साइज हो गया, हॉल का फंडामेंटल डेविएशन हो गया बी, बी सिक्स हो गया, ठीक है। और यहाँ पर सॉरी देखिए यहाँ पर थोड़ा सा, यहाँ पर देखिए हॉल का हमारा फंडामेंटल डेविएशन हो गया बी सिक्स और यहाँ पर हमारा एच का हो गया मान लीजिए बी, बी या सी, यहाँ पर सी लिख देता हूँ मैं, यहाँ पर देखिए सी सेवन। अब आप बताइए कि आपका हॉल तो डेफिनेटली आपके लिए पता है बड़ा है, और शाफ्ट क्या है, शाफ्ट आपकी क्या है छोटी, क्योंकि सी है। यहाँ पर सी आप देखिए, सी हमारा फंडामेंटल डेविएशन जीरो लाइन से कितना नीचे है। जब नीचे, जब भी जीरो लाइन से यहाँ पर नीचे जो भी फंडामेंटल डेविएशन आएगा वो आपका होगा भैया छोटा, हॉल बड़ा शाफ्ट छोटी। आपकी स्पष्ट है कि क्लियरेंस फिट आएगी, कौन सी आएगी, क्लियरेंस फिट आएगी, ठीक है। अब यहाँ पर इसमें भी आपको चार वर्ड मैंने अभी आपको बताए हैं, चार वर्ड अभी मैंने आपके लिए बताए हैं कि जे एस जे के एम, चार वर्ड जब आपके आएंगे वहाँ पर, अगर आ गया यहाँ पर जे एस, ये आपका हॉल हो गया जे एस एट, यहाँ पर जे एस एट आ गया, और आपका यहाँ पर आ गया ए, क्या मान लीजिए के सेवन, इस प्रकार फिट दे दी और आपसे पूछा जाएगा कौन सी फिट है, तुरंत आप बता पाओगे कि यहाँ पर हमारी हो जाएगी भैया जे एस हमारा कम हो सकता है, ज़्यादा हो सकता है, और के हमारा जो है वो हमारे जीरो लाइन पर ओवरलैप कर रहा है, तो यहाँ पर हमारी ट्रांजिशन फिट हो जाएगी, ठीक है। और जैसे ही यहाँ पर आप एन से ऊपर जाते हो, एन के बाद P N P R Q R S T U V W जो भी है, आप यहाँ पर ऊपर जाते हो तो आपके लिए जीरो लाइन से ये बढ़ते हुए नज़र आ रहा है, फंडामेंटल डेविएशन पूरे आपको बढ़ते हुए नज़र आ रहा है, यानी कि ऊपर हैं। तो हमारे जीरो लाइन से एन से लेके जेड सी तक की जितनी भी शाफ्ट के फंडामेंटल डेविएशन होंगे उसमें बड़े होंगे। तो यहाँ पर जैसे ही आपको मान लीजिए यहाँ पर दिया गया है पी सेवन और आपका दिया गया है यहाँ पर यू एट, ठीक है, ये आपको फिट दी गई है। तो ये जब भी इस प्रकार आपको आएगा तो आप तुरंत बता दोगे पी आपका जो है ये हॉल का फंडामेंटल डेविएशन है, और हॉल का फंडामेंटल डेविएशन क्या था, जीरो लाइन से पी नीचे था, जीरो लाइन से पी नीचे था, और यहाँ पर क्या दिया गया यू, तो यू आपका जीरो लाइन शाफ्ट का फंडामेंटल डेविएशन है और यू आपका नीचे ऊपर है, तो हमारी शाफ्ट बड़ी है, हॉल छोटा है, इंटरफेरेंस फिट होगी कि नहीं होगी। I hope कि आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। बस आपको ग्राफ थोड़ा सा याद रखना है, चार बड़ा आपके लिए याद रखना है ट्रांजिशन फिट वाले, कभी आप कंफ्यूज नहीं हो, कोई फिट आप आसानी से बता पाओगे। और जैसे कि फिगर में दिया रहता है तो फिगर में भी आपको इस प्रकार दिया रहता है, एक कोई जीरो लाइन होती है, उसके बाद ये आपका हॉल हो गया और उसके नीचे आपकी शाफ्ट दी रहती है, ठीक है, ये आपका हॉल दिया है और ये आपकी शाफ्ट दी गई है, ठीक है, ये आपकी यहाँ पर जीरो लाइन देते हैं, ये हमारी जीरो लाइन है। तो आप देखोगे अब जैसे कि कह दिए ये कौन सी फिट है, तो यहाँ पर जीरो लाइन के ऊपर ऊपर हमारा हॉल है, जीरो लाइन से नीचे शाफ्ट है, जितनी जीरो लाइन से नीचे होगी आपकी शाफ्ट क्या होगी, छोटी होगी, हॉल आपका बड़ा है तो स्पष्ट आप बता पाओ क्लियरेंस फिट है भैया। और जैसे ही यहाँ पर इस प्रकार का भी दे दिया जाए, जैसे कि ये हमारी जीरो लाइन है और यहाँ पर हॉल है, ठीक है, और यहाँ पर ही आपकी शाफ्ट है, तो आप बता पाओ कौन सी फिट है।
जीरो लाइन से ऊपर ही हमारा हॉल है और ऊपर ही हमारी शाफ्ट है, तो कौन सी फिट होगी वहाँ पर, आप इसका कमेंट करके आंसर बताना, ठीक है। आपको मैंने अभी समझाया। और जैसे ही यहाँ पर ये जीरो लाइन है और यहाँ पर आपकी, आपने कभी फिगर इस प्रकार देखा होगा, इस प्रकार आपने फिगर देखा होगा, तो ये हमारी कौन सी हो जाती है, वहाँ पर इंटरफेरेंस फिट हो जाती है, ठीक है। आई होप कि आपको फिट का कोई भी डाउट नहीं रहा होगा। थोड़ा सा यहाँ पर टॉलरेंस ग्रेड और आप देख लीजिए, टॉलरेंस ग्रेड के बाद आपका पूरा कॉन्सेप्ट जो क्लियर हो जाएगा। यहाँ पर आपको अगर निमी की बुक आपके पास है तो यहाँ पर आप देखोगे, यहाँ पर जब आप जूम करोगे तो आपको वही वर्ड दिखेंगे और इन, इन्होंने खुद लिखा है स्पष्ट इंटरफेरेंस फिट, एन के बाद पूरी इंटरफेरेंस फिट होती है, एम केवल ट्रांजिशन फिट में आता है और क्लियरेंस फिट एच तक आता है हमारा, ठीक है। अगर आप जूम करके देखो तो यहाँ पर आपको दिख जाएंगे पूरे पूरे फंडामेंटल डेविएशन। अब नीचे आप जल-, जब चलते हैं तो यहाँ पर वही शाफ्ट का सिस्टम है, ये शाफ्ट में आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। आप निमी की बुक से अगर पढ़ोगे तो आपको अच्छी समझ में आएगा और बहुत अच्छे से आप पढ़ पाओगे, बहुत इसमें एक नंबर सही दिया हुआ है पूरा पूरा। यहाँ पर फंडामेंटल टॉलरेंस, अब टॉलरेंस क्या होती है, इसे टॉलरेंस की श्रेणी ग्रेड ऑफ टॉलरेंस भी कहा जाता है। भारतीय मानक प्रणाली में हॉल और शाफ्ट दोनों के लिए जो संख्या प्रतीक टॉलरेंस है वो आई टी जीरो से आई टी जीरो वन से आपका सिक्सटीन तक होता है, पूरे टॉलरेंस ग्रेड आपके अठारह होते हैं, ठीक है। टॉलरेंस आई टी जीरो वन से आई टी सिक्सटीन तक होता है, टॉलरेंस ग्रेड अठारह होते हैं। ये नंबर उनके ये आप याद रखना, आई टी जीरो वन से आई टी सिक्सटीन तक। और टॉलरेंस ग्रेड का भी बहुत महत्व होता है। अगर आप बहुत बारीकी से जब उसको देखोगे शाफ्ट को, तो वहाँ पर आप यानी फिट को जब डिफाइन करोगे बहुत बारीकी से, तो आपको टॉलरेंस ग्रेड का भी याद रखना पड़ेगा। देखिए बहुत बार आपने देखा होगा कि गेजेस में टॉलरेंस ग्रेड होती है, कितने कौन सी टॉलरेंस ग्रेड गेज में होती है, बहुत डीपली ये बात है, आप याद रखना, क्योंकि आपको एडवांस बेसिक से लेके एडवांस आना चाहिए। हमारे चैनल का यही पर्पज है, आपकी कोई भी चीज़ ना छूटे, ध्यान समझिएगा। जो आई टी जीरो वन से फाइव तक आपकी रहती है वो हमारी गेजेस में टॉलरेंस प्रदान की जाती है। जो tolerance grade I T zero one से फाइव तक, यानी कि यहाँ पर सेवन टॉलरेंस ग्रेड हमारे गेजेस के अंदर आते हैं। उसके बाद जो सिक्स से इलेवन तक आप कभी भी देखोगे, कभी भी आप फिट में देखोगे, आप कभी ए, ए नहीं देखोगे कि एच फाइव है। और यहाँ पर देखिए आप कभी भी टॉलरेंस ग्रेड अगर देखोगे तो आपने इस प्रकार लिखा नहीं देखा होगा कि एच फाइव जी फोर, यहाँ पर, अ, जी फोर, जी फोर में कौन सा टॉलरेंस ग्रेड है, इस प्रकार आपने कभी नहीं देखा होगा, क्योंकि टॉलरेंस ग्रेड, ग्रेड भी हमारी डिफाइन की गई है। सिक्स से लेके इलेवन तक ही हमारी टॉलरेंस ग्रेड जो होती है वो फिट के अंतर्गत आती है। और बाकी जो कोर्स, कोर्स होती है हमारी टॉलरेंस ग्रेड, कभी आपने देखा होगा जैसे कि यहाँ पर, अ, बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह कभी आपने देखा हो तो वो कोर्स में आ जाता है, यानी कि बहुत बड़ी ग्रेड वहाँ पर हो जाता है, उसका मान बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। ये यहाँ पर आप देख सकते हो। टॉलरेंस ग्रेड को ध्यान से समझिएगा। अब मैं क्या कहना चाहता हूँ, मेरे शब्दों पर ध्यान दीजिए।
I T zero one से लेके फाइव तक आपके होते हैं गेजेस में टॉलरेंस, और फिट में होता है सिक्स से लेके इलेवन तक आपका टॉलरेंस होता है फिट में, चाहे आपकी इंटरफेरेंस फिट हो, चाहे आपकी क्लियरेंस फिट हो, चाहे आपकी इंटरफेरेंस फिट हो, चाहे आपकी ट्रांजिशन फिट हो, कोई भी फिट हो, सिक्स से लेके इलेवन तक आपकी यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः, छः टॉलरेंस ग्रेड ही फिट के अंतर्गत आते हैं। बाकी आते हैं कोर्स के अंतर्गत, ये इनका मान बहुत ज़्यादा होता है, यानी कि जैसे कि अगर I T यहाँ पर I T zero one का मान अगर zero point zero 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 one M M है तो यहाँ पर हमारा फिफ्टीन या सिक्सटीन का मान हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो वन। मतलब एक एग्जाम्पल बता रहा हूँ, इनका मान बहुत ज़्यादा हो जाता है, इसलिए इसी कोर्स में हम डिफाइन करते हैं टॉलरेंस ग्रेड को। नीचे आप देखोगे तो यहाँ पर लिखा है टॉलरेंस की श्रेणी उत्पादन की यानी प्रोडक्शन की यथार्थता यानी कि एक्यूरेसी को संदर्भित करती है। ठीक है, एक मानक चार्ट में मूलभूत विचलन एवं टॉलरेंस के प्रत्येक संयोग के लिए ऊपरी तथा निचले विचलन वाली 500 एम एम तक की साइज प्रदर्शित की गई है। ठीक है, यहाँ पर जो आपका टॉलरेंस चार्ट आपने देखा, ये मूलभूत विचलन यानी कि बेसिक डेविएशन, फंडामेंटल डेविएशन और प्रत्येक संयोग की प्रत्येक फिट के ऊपरी तथा निचले upper deviation and lower deviation वाली 500 एम एम तक, 500 एम एम तक की साइज प्रदर्शित की गई। ठीक है, टॉलरेंस साइज आप यहाँ पर देखिएगा, टॉलरेंस साइज क्या है, इसमें मूल साइज, मूल विचलन तथा टॉलरेंस ग्रेड आते हैं। टॉलरेंस साइज में आप क्या क्या आते हैं, बेसिक साइज आता है, फंडामेंटल डेविएशन आते हैं और टॉलरेंस ग्रेड आते हैं। एग्जाम्पल यहाँ पर देखेंगे, जब हमारी कोई टॉलरेंस साइज बनती है तो ये तीन चीज़ें आपकी आती हैं, बेसिक साइज, मूल विचलन, टॉलरेंस ग्रेड। अब देखिए बेसिक साइज आपका एस पच्चीस है, अब यहाँ पर एच भी आप लिखा देखते हो, एच जो होता है वो हमारा फंडामेंटल डेविएशन होता है, जो पच्चीस प्रकार के होते हैं, पच्चीस फंडामेंटल डेविएशन होते हैं। उसके बाद आता है टॉलरेंस ग्रेड, जो सेवन सिक्स एट जो आती है वो आपकी टॉलरेंस ग्रेड आती है। तीन चीज़ें आपकी आती हैं जब कोई एक टॉलरेंस साइज पूरा बनता है, कंप्लीट होता है। ध्यान रखना ये तीन चीज़ें आती हैं। आपसे कभी ये भी पूछा जाता है कि टॉलरेंस ग्रेड में से निम्न में से कौन सा शब्द है जो नहीं आता है, कौन सा टर्म है जो नहीं आता है। आपको याद होगा तो आप बता पाओ कि तीन चीज़ें आती हैं, कोई चौथी नहीं आती है। ठीक है, यहाँ पर देखिए एग्जाम्पल भी दिया गया है, छिद्र का मूल आकार बेसिक साइज 25 है, जिसका उसका सहिष्णुता टॉलरेंस आकार टॉलरेंस साइज पच्चीस पच्चीस एच सेवन है। मूलभूत विचलन फंडामेंटल डेविएशन अक्षर प्रतीक जो एच आपका दिया गया ए आपका हो जाता है, और ग्रेड ऑफ टॉलरेंस आपका अंक होता है जो सेवन प्रतिशत किया गया है। ठीक है, आपको ध्यान रखना, यही मैंने अभी आपके लिए बताया था। यहाँ पर देखिए गया शाफ्ट का आकार 25 है, इसी प्रकार शाफ्ट में भी यहाँ पर संदर्भित किया गया है, तो आपको ये देखना नहीं है, यहाँ पर आ जाइएगा।
उदाहरण आपको देख लिए। उदाहरण में आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर उन्होंने बताया, जो मैंने अभी आपके लिए बता दिया वो सब इन्होंने बताया कि कौन फंडामेंटल, कौन अपर डिवीजन, कौन लोअर डिवीजन है, ये सब आपके लिए बताया गया। यहाँ पर देखोगे आप टॉलरेंस जोन इस फिगर के माध्यम से, तो फिगर सेवनटीन में देखो टॉलरेंस क्षेत्र के सभी परिणाम मान्य साइज के अंतर अंदर ही आते हैं। देखिए ये टॉलरेंस जोन जो होते हैं, ये हमारा हॉल था, एक हमारा ए हॉल था, तो हॉल रन जो हमारा टॉलरेंस जोन दिया गया है ये बड़ा बन सकता है, छोटा बन सकता है, उसके पीछे बन सकता है। टॉलरेंस जोन एक टॉलरेंस जोन होता है उसके अंदर ही हमारे साइज आते हैं, ठीक है। यहाँ पर I S six nine six के अनुसार ड्राइंग के संकेत के रूप में घटकों का परिमापन करते समय टॉलरेंस सहित व्यक्त किया जाता है। जब भी हम घटकों का परिमापन करते हैं तो वहाँ पर टॉलरेंस सहित उसे व्यक्त करना जरूरी होता है। अब यहाँ पर आप फिट देखोगे, आप देखिए कुछ एग्जाम्पल होते हैं जैसे कि running fit, slide fit, push fit, और आपसे पूछ लिया पूछ लिया जाता है कि क्लियरेंस फिट के अंतर्गत कौन सा आता है, ट्रांजिशन फिट के अंतर्गत कौन सा आता है, इंटरफेरेंस फिट के अंतर्गत कौन सा आता है। तो फिट तीन प्रकार की होती हैं, कौन कौन सी होती हैं याद कर लेना आप। इस वीडियो के बाद कोई भी आपका डाउट मेरे हिसाब से नहीं रहने वाला है, क्यों मैं कोई भी डाउट आपका नहीं छोड़ रहा हूँ। यहाँ पर फिट देखिए तीन प्रकार की होती हैं। संयोजन असेंबली में पूर्व सीमाओं के अंदर अंतर के संदर्भ में दो मिलान पुर्जों छिद्र और शाफ्ट के बीच संबंध को कहते हैं फिट। क्या कहते हैं? फिट। यहाँ पर फिट कहते हैं। वीडियो लंबा हो रहा है उसका टेंशन ना लीजिए आप, क्योंकि आपको पाँच छः वीडियो, पाँच छः लेक्चर का जो वीडियो है मैं एक ही वीडियो में आपको क्लियर करा रहा हूँ, इसलिए आपको वीडियो लंबा होने की टेंशन नहीं लेना। अभी इसी वीडियो में आपके लिए क्वेश्चंस भी कराऊंगा, तो आप क्वेश्चंस भी करिएगा, ठीक है। क्वेश्चंस करेंगे तो आपको अपने आप में कॉन्फिडेंस आएगा कि हाँ हमने वास्तव में कुछ सीखा है। यहाँ पर एक्सप्रेशन ऑफ फिट देखिए, फिट को व्यक्त करने के लिए सर्वप्रथम उसका साइज जो छिद्र एवं शाफ्ट दोनों के लिए ओवरनेस्टेड लिखकर छिद्र के प्रतीक शाफ्ट के लिए प्रतीक लिखा जाता है। जैसे कि तीस एस सेवन जी सिक्स लिखा गया है अथवा तीस एस सेवन जी सिक्स अथवा तीस एस। देखिए फिट भी आपकी तीनों प्रकार से डिफाइन कर सकते हैं, तीन प्रकार से लिख सकते हैं। चौथे प्रकार से कोई ऐसे कि आपने लिख दिया तीस H seven into G six, यहाँ पर लिख दिया आपने जी सिक्स, तो इस प्रकार का भी फिट नहीं लिखी जाती है। अब आपसे क्वेश्चन इस प्रकार बनता है कि फिट को डिफाइन करने का यहाँ पर कौन सा तरीका गलत है, तो इस प्रकार जो रहेगा वो गलत होता है। तीन ही प्रकार से हम फिट को लिख सकते हैं, या तो ऑब्लिक लगा के, या यहाँ पर डैश लगा के, या यहाँ पर डिवाइड लगा के, हम तीन प्रकार से फिट को लिख सकते हैं, ध्यान रखना इस बात का। अब नेक्स्ट यहाँ पर क्लियरेंस फिट, सबसे पहले आपकी आती है क्लियरेंस फिट। क्लियरेंस फिट मैंने अभी आपके लिए बताया है, फिर भी यहाँ पर देख लीजिए, किसी भी फिट अवकाश क्लियरेंस साइज क्षेत्र की साइज तथा शाफ्ट के साइज के बीच अंतर होता है जो सदैव धनात्मक होता है। भैया क्लियरेंस तो तभी होगी जब हमारा पॉजिटिव मान आएगा, जब भी नेगेटिव मान आएगा तो हमारा इंटरफेरेंस हो जाएगी वहाँ पर। तो क्लियरेंस फिट जो होती है वह फिट जो सदैव अवकाश देता है यानी क्लियरेंस देता है, या छिद्र या सहिष्णुता टॉलरेंस क्षेत्र शाफ्ट की सहिष्णुता क्षेत्र से ऊपर रहता है, वो तो सही बात है, ये ऊपर रहेगा तभी हमारे यहाँ पर क्या बनेगी, क्लियरेंस फिट बनेगी। यहाँ पर मैंने अभी आपको एक फिगर ऊपर बना के बताया था कि हमारी क्लियरेंस, ये हमारी जीरो लाइन है, ये हमारा हॉल ऊपर बनाया हुआ, ये हमारा शाफ्ट का साइज है। यहाँ पर हमारी क्लियरेंस फिट हो जाएगी क्योंकि शाफ्ट हमारे जीरो लाइन से नीचे यानी शाफ्ट का साइज कम है, छोटा है हॉल से। इस पर देखिए एच सेवन जी सिक्स, अब मैंने आपके लिए सिक्स से लेकर इलेवन तक जो ग्रेड बताया वही आपको ग्रेड देखने को मिलेंगे। फंडामेंटल डेविएशन जो बताया वो आपके लिए डेविएशन देखने को मिलेंगे। तो H seven G six, H A से लेके जी तक, मैंने अभी आपके लिए बताया था ए से लेके एच तक, तो एच के अंदर ही जी आता है, जी सात नंबर पे आता है, एच आठ नंबर पे आता है। तो जी और एच हमारा क्या आ जाता है, क्लियरेंस फिट के अंतर्गत आते हैं, इसलिए हमारा क्लियरेंस फिट होगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर उन्होंने बताया है कि दिए गए फिट से हमें चार्ट से विचलन प्राप्त होते हैं। जैसे कि चार्ट देख के आपको बताने की जरूरत नहीं, मैंने जो बताया उसी मेथड से आप किसी फिट को डिफाइन कर सकते हो। प्लस इक्कीस में आते हैं, दो माइक्रोन विचलन होता है, जो भी दिया गया है इसको आपको देखने की जरूरत नहीं है। और नेक्स्ट यहाँ पर आप देखो मैं क्या बता रहा हूँ आपके लिए। यहाँ पर देखो आपका यहाँ पर मैक्सिमम क्लियरेंस निकाल के बताया गया है और मिनिमम क्लियरेंस निकाल के बताया। कभी कभी आपको भी ऐसा क्वेश्चन आता है कि वहाँ पर मैक्सिमम और मिनिमम क्लियरेंस पूछ लिया जाता है। देख क्या होता है, अवकाश फिट तथा अंतरकालीन ट्रांजिशन फिट में यह अधिक नम क्षेत्र एवं न्यूनतम शाफ्ट के बीच अंतर होता है क्लियरेंस। अब देखिए यहाँ पर न्यूनतम क्या होता है, शाफ्ट फिट में यह न्यूनतम क्षेत्र एवं अधिकतम शाफ्ट के बीच अंतर, न्यूनतम शिफ्ट यानी कि शाफ्ट का साइज आपका न्यूनतम रहेगा। जैसे कि शाफ्ट का साइज आपका 25 प्लस माइनस 0.02 था, तो आपका यहाँ पर 24.98 शाफ्ट का साइज यानी कि न्यूनतम साइज आएगा, और अधिकतम यहाँ पर जो आपका हॉल का आएगा चौबीस पॉइंट यानी हॉल का न्यूनतम साइज आएगा और शाफ्ट का अधिकतम साइज आएगा। शाफ्ट का आपका कितना हो जाएगा पच्चीस प्लस पच्चीस पॉइंट जीरो पॉइंट जीरो टू, इस शाफ्ट का अधिकतम साइज, हॉल का न्यूनतम साइज, इसके बीच जो अंतर आएगा वो हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पर मिनिमम क्लियरेंस हो जाएगा। और जब आपको मैक्सिमम क्लियरेंस निकालना रहेगा तो शाफ्ट का आपको मैक्सिमम साइज लेना पड़ेगा, यानी हॉल का, सॉरी हॉल का मैक्सिमम साइज लेना पड़ेगा और आपके लिए शाफ्ट का मिनिमम साइज लेना पड़ेगा। तो आप, आपका जो बीच का जो अंतर आएगा वो आपका हो जाएगा मैक्सिमम क्लियरेंस, ठीक है। यहाँ पर देखिए यही सब यहाँ पर बताया गया फिगर के माध्यम से, ठीक है। ये यहाँ पर फिगर के माध्यम से आप देख सकते हो, यहाँ पर निकाल के दिखाया गया है, ये फिगर आपको दिया गया है। देखिए अधिकतम शाफ्ट और न्यूनतम शाफ्ट का जो साइज है। अब देखिए इंटरफेरेंस फिट, इंटरफेरेंस फिट में अभी मैंने बताया था यह संयोजन से पहले छिद्र के साइज और शाफ्ट के साइज के बीच अंतर होता है तो सदैव ऋणात्मक होता है। जब ऋणात्मक होगा तभी हमारा इंटरफेरेंस फिट बनेगा। एक ही फिट है जिसमें ऋणात्मक या धनात्मक हो सकता है, वो हमारा ट्रांजिशन फिट होता है, उसमें हमारा ऋणात्मक धनात्मक मान आ सकता है। इस स्थिति में शाफ्ट सदैव छिद्र से बड़ा होता है। शाफ्ट बड़ा रहेगा, छिद्र छोटा रहेगा, हॉल छोटा रहेगा, तभी तो हमारी इंटरफेरेंस फिट बनेगी। तो इंटरफेरेंस फिट जो होती है छिद्र की सहिष्णुता टॉलरेंस क्षेत्र सदैव शाफ्ट के सहिष्णुता क्षेत्र से नीचे होता है। ये यहाँ पर आप देख सकते हो फिगर में बताया गया है।
ठीक है, यहाँ पर अभी मैंने बताया था आपके लिए, देखिए शाफ्ट हमारी बड़ी है, ये जीरो लाइन है, ये, ये जो जीरो लाइन है इससे शाफ्ट हमारी बड़ी है और हॉल हमारा छोटा है, तो वहाँ पर हमारी कौन सी होगी भैया, इंटरफेरेंस फिट होगी। यहाँ पर देखिए पी आ गया ना, तो आप इंटरफेरेंस फिट आपको देखने को मिल जाएगी। ठीक है, यहाँ पर नीचे आप मैक्सिमम इंटरफेरेंस मिनिमम इंटरफेरेंस जो मैंने आपको क्लियरेंस बताया है उसी प्रकार आप निकाल सकते हो। यहाँ पर देखिए किसी व्यतिकरण फिट इंटरफेरेंस फिट अथवा अंतरकरण फिट में न्यूनतम छिद्र एवं अधिकतम शाफ्ट का बीजगणितीय अंतर। अब इंटरफेरेंस जब आपको मैक्सिमम इंटरफेरेंस निकालना रहेगा तो जो छिद्र यानी हॉल है उसका आपको मिनिमम क्या रहेगा, आपका मिनिमम डेबी यानी साइज रहेगा, और आपका जो शाफ्ट का रहेगा वो मैक्सिमम रहेगा, मैक्सिमम साइज रहेगा, उसके बीच का अंतर जो आएगा वो मैक्सिमम इंटरफेरेंस आ जाएगा। और जब आपको मिनिमम इंटरफेरेंस जो निकालना रहेगा जस्ट उल्टा हो जाएगा, मैक्सिमम हॉल का रह जाएगा, मिनिमम आपका शाफ्ट का हो जाएगा, इसके बीच का अंतर जो आएगा आपका मिनिमम इंटरफेरेंस आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पर हम देखेंगे, आपको यहाँ पर बताया गया है ट्रांजिशन फिट के बारे में। तो आपका देखिए यहाँ पर पीडीएफ पे डाउनलोड कर लेना, एक बार रिवीजन करोगे, जो मैं समझा रहा हूँ समझ लीजिए, जो आप रिवीजन करोगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। यहाँ पर अधिकतम व्यतिकरण और न्यूनतम व्यतिकरण यानी इंटरफेरेंस आपको निकाल के बताया गया है। अधिकतम में आपका यहाँ पर देखिए अधिकतम हॉल का साइज लिया गया है और न्यूनतम शाफ्ट का साइज लिया गया है, और न्यूनतम देखिए अधिकतम हॉल का साइज और अधिकतम यहाँ पर शाफ्ट का साइज लिया गया है, तो ये हमारा हो जाता है न्यूनतम व्यतिकरण। ठीक है, ट्रांजिशन फिट पे आ जाते हैं। यह वह फिट है जिसमें कभी अवकाश तो कभी व्यतिकरण, कभी क्लियरेंस कभी इंटरफेरेंस प्राप्त होता है। जब इस प्रकार के फिट से ग्राफ द्वारा प्रदर्शित किया जाता है तो हॉल एवं शाफ्ट के टॉलरेंस क्षेत्र एक दूसरे के ऊपर होते हैं, ओवरलैप होते हैं। यहाँ पर देखिए आप पच्चीस एच एट और जे सेवन, तो जे सेवन आपको कौन सा आता है भैया, आता है ट्रांजिशन फिट में। ठीक है, हॉल तो आपका ठीक है बड़ा है जीरो लाइन से, लेकिन जे आपकी शाफ्ट भी तो बड़ी है, यानी शाफ्ट हॉल से बड़ी यहाँ पर हो रही है। तो मैंने कहा कभी क्लियरेंस कभी इंटरफेरेंस आती है ट्रांजिशन फिट में, तो जो जे आपको मिल गया है वो आपका हो जाता है यहाँ पर ट्रांजिशन फिट। देखिए जो चार वर्ड मैंने आपको बताया है जे एस जे और जे एस जे के एन, चार वर्ड में से आपको चाहे शाफ्ट का यहाँ पर फंडामेंटल देखने को मिले, फंडामेंटल डेविएशन, चाहे आपको हॉल का डेविएशन देखने को मिले, चार वर्ड में से अगर आपके हॉल या शाफ्ट किसी में देखने को मिलते हैं तो स्पष्ट आपका ट्रांजिशन फिट होगा, बेझिझक हो गया, आप वहाँ पर ट्रांजिशन फिट लगा सकते हो, कोई दिक्कत आने वाली नहीं है, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। ठीक है, यहाँ पर आप देखोगे hole basis system, shaft basis system तो आपके लिए पता होगा, इसमें हम टाइम बर्बाद नहीं करते। यहाँ पर देखिए आप फिगर के माध्यम से वही आपके लिए सब बताया गया है।
ये टॉलरेंस जोन हॉल का है, टॉलरेंस जोन शाफ्ट का है, यहाँ पर क्लियरेंस फिट है, यहाँ पर ट्रांजिशन फिट है। मैंने वो साइज आपके लिए फिगर आपके लिए पहले ही बना के बता दिया। ये आपकी इंटरफेरेंस फिट है, यहाँ पर आपकी disposition of tolerance zone for the three class of fit की यहाँ पर दी गई है। आप देख सकते हो ये हमारी जीरो लाइन है, इसके ऊपर नीचे आप देख सकते हो, उसी प्रकार आप फिट को डिफाइन कर सकते हो। ठीक है, यहाँ पर चार्ट को पढ़ना आपको सीखना है तो चार्ट आपको कुछ पढ़ना नहीं सीखना, मैंने आपके बता दिया। तो अगर आपका अभी भी limit Fit Tolerance कोई डाउट है तो कमेंट करके जरूर बता देना। इसके आगे बने रहिए, वीडियो कंटिन्यू करिए। मैं आपके लिए इसी वीडियो में भैया आपके क्वेश्चंस भी करवा देता हूँ, ताकि आपको एक से कोई दू-, दूसरा वीडियो देखने की जरूरत ना पड़े। limit Fit Tolerance को लेके एक ही वीडियो में आपका पूरा काम हो जाए। तो अभी आप क्वेश्चन देखिए कैसे फटाफट बनाते हो। चलिए हम क्वेश्चंस पे चलते हैं। देखिए यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, जल्दी से बताइए example of clearance fit. Comment पूरे ओ, जो क्वेश्चंस मैं आपके लिए करा रहा हूँ, आपके लिए क्वेश्चंस दिखाऊंगा, ऑप्शन दिखाऊंगा और पूरे के पूरे क्वेश्चंस का आंसर कमेंट बॉक्स में छपना चाहिए आपका, तभी मैं समझूँ कि आप जो मैंने 40-50 मिनट की जो वीडियो बनाई, जो मेहनत की आपके लिए, वो मेरी सफल हुई है। क्योंकि जब तक आप जो आंसर यहाँ पर जो क्वेश्चंस का आंसर नहीं करोगे तो मैं समझूँ कि आपके लिए समझ में नहीं आया है। जल्दी से आप कमेंट में बॉक्स में छापिए कौन सा यहाँ पर क्लियरेंस फिट का एग्जाम्पल है, कौन सा है क्लियरेंस फिट का एग्जाम्पल, जल्दी से कमेंट बॉक्स में छाप के बताइएगा। ठीक है, और जैसे कि अगर आपको इसका आंसर चाहिए तो यहाँ पर आपको जो समझ में नहीं आता वो हमारे टेलीग्राम चैनल में जुड़ जाइए। यहाँ पर, अ, डिस्कशन Telegram channel group की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, व्हाट्सअप ग्रुप की मिल जाएगी, तो किसी में आप जुड़ सकते हो, वहाँ पर आप पूछ लेना जो आपको डाउट रहे। I hope कि आपको यहाँ पर कोई डाउट रहने वाला नहीं है, आप आसानी से यहाँ पर कर सकते हो। मैंने इतना अच्छे से आपको समझा दिया कि आप आसानी से इसका आंसर कर सकते हो। बस आंसर आपको कमेंट बॉक्स में छापना है, प्रत्येक क्वेश्चन का आपको आंसर कमेंट बॉक्स में छापना है। और वीडियो को लाइक जरूर कर देना ताकि मेरी मेहनत सफल हो, मेरे को नेक्स्ट ऐसे ही अच्छी वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिले और आपको सारा का सारा कंटेंट जो फ्री में प्रोवाइड करा पाऊँ। देखिए ये वाला आपको यहाँ पर क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर है कि H seven M six fit provided, तो एक कौन सी फिट है आपको जल्दी से कमेंट बॉक्स में छाप देना है। यहाँ पर देखिए कुछ यहाँ पर एक यहाँ पर बेसिक साइज कुछ भी नहीं दिया गया है, ओनली फंडामेंटल डेविएशन और टॉलरेंस ग्रेड आपको दिए गए हैं। एच सेवन ध्यान रखिए, H seven M six M N, तो एम तो आपका मैंने बताया था किसमें आता है, ध्यान रखिएगा और जल्दी इस कमेंट बॉक्स में छापिएगा, ट्रांजिशन फिट में आपका आता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे तो for the fundamental deviation H किसके लिए होता है एच, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, वेरी वेरी सिंपल क्वेश्चन। देखिए फंडामेंटल डेविएशन अब बोला गया है एच, यानी कि हॉल का फंडामेंटल डेविएशन क्या होगा।
तो हॉल का फंडामेंटल डेविएशन शून्य होता है। यहाँ पर E S will be zero, E S will be zero, इसका fundamental deviation upper limit will be zero. देखिए यहाँ पर ऑप्शन देखिए, ऑप्शन समझने की कोशिश कीजिए। E S will be zero, upper limit will be zero, lower limit will be zero, E I will be zero. क्या इसका जीरो होगा? फंडामेंटल डेविएशन एच का शून्य क्या होगा? तो यहाँ पर जो लोअर limit जो होगा, वहाँ पर एच का लोअर limit आपने देखा होगा, जो हमारा जीरो लाइन से एच बिल्कुल सटा हुआ था, एच बिल्कुल सटा हुआ, तो इसका जो लोअर limit हो जाएगा, लोअर limit हो जाएगा वो हमारा क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पर सी आंसर हमारा राइट हो जाएगा। कमेंट बॉक्स में आपको छापना है बाकी आंसर सभी। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए, इसी प्रकार पूछा गया for the fundamental deviation H, तो एच जो हमारा इस शाफ्ट के लिए दिया गया है, तो शाफ्ट से एच नीचे था, नीचे था तो इसका जो हो जाएगा वो अपर डेविएशन जीरो हो जाएगा। ध्यान रखिए हॉल का लोअर डेविएशन जीरो होता है और शाफ्ट का अपर डेविएशन जीरो होता है, ठीक है, अपर डेविएशन जीरो होता है। यहाँ पर upper limit will be zero, lower limit will be zero, E I will be zero, E S will be zero. अब ई आई और ई एस क्या होता है ये आपके लिए ध्यान रखना, ठीक है। अपर limit और यहाँ पर limit और डेविएशन अलग-अलग होते हैं, इसलिए ध्यान रखना। आपका इसका हो जाएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा, जो ये हमारी शाफ्ट है और शाफ्ट का हो जाएगा E S will be zero और उसका हो जाएगा, आ, हाँ उसका हो जाएगा E I will be zero, इसका हो जाएगा E S will be zero, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए, अगर आपको कोई डाउट है, अगर कुछ मैं गलत बता दे रहा हूँ, अगर आपको लगता है कि हाँ ये गलत है तो आप कमेंट बॉक्स में छापिए, उसको हम डिस्कस करेंगे और सही करने की कोशिश करेंगे। अगर आपको लगता है कि, कि मैंने कुछ गलत बोल दिया तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर छापना, जिससे ताकि मैं अपनी गलतियों को भी सुधार सकूँ। यहाँ पर देखिए go limit correspond corresponds to, go limit का कोरस्पॉन्ड क्या होगा, go limit upper limit of hole, maximum material condition, lower limit of hole, minimum material condition. देखिए गो और नो गो ये बहुत बेस, अच्छा क्वेश्चन है आपका। गो limit यहाँ पर दिया गया है, तो गो limit कब होता है, जब हमारा जो जॉब है वो सही साइज बनता है, वो उसे कहते हैं गो limit. और जब हमारा सही साइज जॉब नहीं बनता उसे कहते हैं नो गो limit. तो जब हमारा मिनिमम टॉलरेंस से लोअर limit साइज में बनता है उसे हम कहते हैं गो limit, यानी मिनिमम साइज हमारा यहाँ पर हो जाएगा लोअर limit ऑफ होल को हम गो limit कोरस्पॉन्ड्स कहते हैं, ठीक है। यहाँ पर हमारा C is the right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, यहाँ पर देखिए H S seven R six कौन सी फिट है, कमेंट बॉक्स में छाप देना है जल्दी से कौन सी फिट है। चार ऑप्शन है, clearance fit, interference fit, transition fit, loose running fit. चार ऑप्शन है, जल्दी से जैसे ही आप क्वेश्चन देखोगे तुरंत आपके आंसर निकलना चाहिए। आंसर आपका रॉकेट की तरह निकलना चाहिए तो, तो आपका पढ़ना सही है, नहीं तो पढ़ना आपका सही नहीं है। यहाँ पर ट्रांजिशन फिट का एग्जाम्पल पूछ लिया गया तो ट्रांजिशन फिट का एग्जाम्पल जल्दी इस कमेंट बॉक्स में छापिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, ये आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर जो मैंने बताया था उसका फिगर के माध्यम से थो-, थोड़ा सा देख लीजिए। <clears throat> यहाँ पर देखेंगे तो हमारा ए है हॉल और ये हमारा शाफ्ट, ए है हॉल और ए है शाफ्ट। अब यहाँ पर टॉलरेंस, अलाउंस, टॉलरेंस और lower limit, upper limit, lower limit, upper limit, ये सब आपके लिए दिखाया गया है। तो टॉलरेंस मैंने समझा दिया आपके लिए क्या होता है, ठीक है। ए हमारा देखिए लोअर limit है, अपर limit है, दोनों के बीच के अंतर को क्या कहते हैं, टॉलरेंस कहते हैं। और अलाउंस क्या होता है, जो हमारा यानी कि हॉल का मिनिमम यानी कि लोअर limit और शाफ्ट का अपर limit के बीच का जो अंतर होता है उसे हम अलाउंस कहते हैं, क्लियरेंस अलाउंस कहते हैं, ठीक है। कितना अलाउंस है यहाँ पर इसी प्रकार आप शाफ्ट में देख सकते हो, लोअर limit अपर limit, इस प्रकार ये फिगर में सब दर्शाया गया है। तो आपको पीडीएफ, इसकी पीडीएफ आपको नीचे मिल जाएगी, तो यानी कि टेलीग्राम मिल जाएगी, जाकर डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पर देखिए फिगर जो दिया गया है इसमें आपके लिए हॉल बेसिस सिस्टम और शाफ्ट बेसिस सिस्टम दोनों में आपके लिए तीनों फिट मिल जाएंगी। यहाँ पर देखिए clearance fit, transition fit, interference fit. आप फिगर को देख के बता सकते हो कौन सी फिट है। पहले नंबर की आपकी क्लियरेंस फिट है, दूसरे नंबर की आपकी ट्रांजिशन फिट है और तीसरे नंबर की आपके लिए यहाँ पर शाफ्ट बड़ी हॉल छोटा दिख रहा है, तो इसलिए आपकी ट्रांजिशन फिट हो जाएगी। इसी प्रकार आप शाफ्ट में देख सकते हो। ये आपको फिगर के माध्यम से समझाया गया है, सभी माध्यम समझा गया क्योंकि आपका कोई भी डाउट ना बचे इसलिए। यहाँ पर देखिए मैक्सिमम क्लियरेंस मिनिमम क्लियरेंस क्या होता है। तो यहाँ पर मैक्सिमम क्लियरेंस मैंने आप, आपके लिए बताया था कि हॉल का अपर limit साइज और शाफ्ट का लोअर limit, यानी कि हाँ लोअर limit साइज के बीच के अंदर का मैक्सिमम क्लियरेंस होता है। मिनिमम क्लियरेंस हॉल का लोअर limit साइज और शाफ्ट का अपर limit साइज के बीच के अंदर को हम कहते हैं मिनिमम क्लियरेंस। तो यहाँ पर आप यहाँ पर फिगर के माध्यम से वही चीज़ देख सकते हो। यहाँ पर ये है ट्रांजिशन फिट का आपका फिगर यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन देखिए टाइप ऑफ फिट, यहाँ पर आप फिगर के माध्यम से देख सकते हो। वो जो मैंने आपके लिए अभी बताया था कि क्लियरेंस फिट, ट्रांजिशन फिट और इंटरफेरेंस फिट, इन्हें कुछ टाइप होते हैं और टाइप में आप कभी-कभी कंफ्यूज हो जाते हैं, तो ये टाइप अच्छे से याद रख लीजिएगा। यहाँ पर देखिए टाइप यहाँ पर दिए गए हैं। जिसने वीडियो पूरा देखा उसके लिए बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। और वीडियो को अभी भी आपको आउट नहीं करना है, स्किप करके नहीं जाना है, यहाँ पर समझिएगा बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट। इससे भैया कोई सी भी डिपार्टमेंट में चले जाइए, limit Fit Tolerance से एग्जामिनर क्वेश्चन कभी छोड़ता नहीं, क्वेश्चन उठाता ही उठाता है। यहाँ पर टाइप ऑफ फिट आप देखोगे, clearance fit, interference, transition fit और इंटरफेरेंस फिट, तीन प्रकार की फिट आपकी होती है। तो क्लियरेंस फिट में कौन कौन सी फिट आपकी आती है, स्लाइड फिट आती है और आपकी आती है easy slide fit, running fit, slack running fit और लूज रनिंग फिट। जिसमें भी आपको स्लाइड और रनिंग देखने को मिलता है वो हमारी क्लियरेंस फिट के अंतर्गत आती है। यही यहाँ पर याद करने का फॉर्मूला है। आपको स्लाइड या रनिंग जिसमें देखने को मिल जाए तो वो आप क्लियरेंस फिट के अंतर्गत आता है। और पुश फिट और रिंगिंग फिट, दो फिट आपको याद रखना है, ओनली दो ही फिट हमारी ट्रांजिशन फिट के अंतर्गत आती हैं, पुश फिट और रनिंग फिट। पुश फिट और ringing fit, sorry push fit ringing fit आपकी दोनों फिट ही ट्रांजिशन फिट के अंतर्गत आती है, कोई तीसरी फिट आती ही नहीं है। और यहाँ पर आप देखोगे, यहाँ पर इंटरफेरेंस फिट में देखोगे, इंटरफेरेंस फिट में आप force fit, tight fit, shrink fit, ये तीनों फिट हमारी आती हैं। फोर्स फिट, पुश फिट और फोर्स फिट में बहुत से स्टूडेंट कंफ्यूज हैं कि फोर्स, फोर्स फिट और पुश फिट। पुश फिट का मतलब जो कोई भी ऑब्जेक्ट है उसे हम थोड़े से दबाव से, थोड़े से फोर्स लगा के, यानी हाथ से भी जब हम उसे फिट कर देते हैं और वहाँ पर फिट लगा देते हैं तो उसे हम पुश फिट के अंतर्गत यानी ट्रांजिशन फिट हो जाता है। और फोर्स फिट वहाँ वो होता है जैसे कि हम किसी हैमर से वहाँ पर फोर्स देकर जब फिट करते हैं वो आती है फोर्स फिट, जो कि इंटरफेरेंस फिट के अंतर्गत आती है। फोर्स फिट हो गई, टाइट फिट हो गई, श्रिंक फिट हो गई, ये तीनों फिट हमारे इंटरफेरेंस फिट के अंतर्गत आते हैं। तो आपको फिट अब बिल्कुल भूलना कभी नहीं है, कोई भी क्वेश्चन आएगा आप तुरंत कर दोगे। यहाँ पर आप देख सकते हो फिगर के माध्यम से यहाँ पर दर्शाया गया है। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है, नेक्स्ट यहाँ पर देखिए ये आपको तीनों फिट दी गई हैं। यहाँ पर शाफ्ट है, यहाँ पर शाफ्ट है। देखिए ट्रांजिशन फिट मैंने बताया कि आपका शाफ्ट यहाँ पर नीचे रहेगा, बीच में रहेगा, ऊपर रहेगा, यानी क्लियरेंस, इंटरफेरेंस और दोनों फिट यहाँ पर बनती हैं। और जीरो भी आपका जीरो के ऊपर नीचे डायरेक्ट रहेगा, तो ये तो हंड्रेड परसेंट ट्रांजिशन हो जाती है। यहाँ पर शाफ्ट और हॉल, देखिए जीरो लाइन से हॉल ऊपर है, यानी कि हॉल का साइज ऊपर है, तो यहाँ पर हॉल बड़ा है और शाफ्ट नीचे, तो यहाँ पर शाफ्ट छोटी है, बिल्कुल क्लियरेंस फिट है। और यहाँ पर शाफ्ट जब ऊपर है और हॉल नीचे है तो बिल्कुल आपकी इंटरफेरेंस फिट है। यहाँ पर इसी प्रकार आप फिगर में देख सकते हो। तो आई होप कि आपको कोई भी डाउट नहीं बचा होगा। अगर अभी भी आपको कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेश्चन है, तो हमारे व्हाट्सएप ग्रुप, Telegram ग्रुप में जुड़कर पूछ लीजिए। वहाँ पर डिस्कशन चलता है, सभी स्टूडेंट का क्वेश्चंस का जो भी रहते हैं डिस्कस करते हैं, वहाँ पर जुड़ के आप अपना डिस्कशन भी कर सकते हैं। ये वीडियो सभी दोस्तों में, सभी भाई लोगों में शेयर जरूर कर दीजिए, ताकि उन भाई लोगों को भी ये इम्पोर्टेंट मोस्ट यूजफुल वीडियो उनको मिल सके और उनकी हेल्प हो सके, उनका भी जो तैयारी अच्छा से हो सके। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर लेना, ताकि आने वाली ऐसी वीडियो को नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिल सके। DRDO previous year question paper download करने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन दी गई है, जाके आप डाउनलोड कर सकते हो। यूथ कंपटीशन fitter बुक जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट बुक है, वहाँ पर पूरे की पूरे आपको MCQ क्वेश्चंस देखने को मिल जाएंगे, मिल जाएंगे। तो वहाँ पर भी उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, जाके आप डाउनलोड कर सकते हो। और हमारे बहुत जल्द ही DRDO, DRDO की टेस्ट सीरीज लॉन्च होने वाली है।